नमस्कार, मैं रितेश कुमार, आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज हम बात करने वाले हैं जो anganbadi केंद्र पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से फिर से पहले जैसे संचालन किए जा रहे थे वैसे ही संचालन किए जाएंगे। और जो anganbadi केंद्र के बच्चे हैं उनको हॉट कुक मील के लिए जो पोषाहार की राशि है उसका जो साप्ताहिक मेनू लिस्ट है वो जारी हो चुका है। और ये जो लिस्ट है वो फाइनल लिस्ट है। अब इसी लिस्ट के अनुसार आपको जो भंडारण पंजी है उसमें आपको ये विवरणी भरनी है कि कितने रुपए की दर से क्या-क्या आपको दिए जाएंगे। तो इसके संबंध में icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी कर दिया गया है। आज उसी लेटर के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। और जो साप्ताहिक मेनू है वो साप्ताहिक मेनू को भी आपको दिखाएंगे कि कितने आ, की दर से जो बच्चों की पोषाहार है वो मिलेगी आपको। तो वीडियो काफ़ी यूज़फुल है आप सभी anganbadi बहनों के लिए। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। anganbadi बहनें अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे इसी प्रकार से नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस यानी कल ही इस लेटर को जारी किया गया है। बिहार सरकार की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। प्रेषक अनुश्रवण पदाधिकारी icds निदेशालय की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी यानी सभी डीपीओ के लिए ये लेटर जारी हुआ है, यानी सामान्य रूप से ये पूरे बिहार में लागू होने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इस लेटर का जो विषय दिया गया है, आ, राज्य के सभी जिलों में anganbadi केंद्रों पर दिए जाने वाले पूरक पोषाहार के मेनू निर्धारण के संबंध में। तो जैसे कि anganbadi केंद्रों पर जो पूरक पोषाहार दिए जाएंगे उसका जो मेनू है वो निर्धारित कर दिया गया है, यानी फाइनल मेनू जारी कर दिया गया है। तो वीडियो काफ़ी यूज़फुल है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और आपको जो वो मेनू है उस मेनू के बारे में भी आपको एंड में बताने वाला हूँ। देखिए इसके संबंध में कई जो लेटर हैं वो जारी किए गए हैं। महाशय निर्देशानुसार राज्य के सभी अड़तीस जिलों में पाँच सौ चौवालीस बाल विकास परियोजना अंतर्गत पूरक पोषाहार कार्यक्रम में प्रासंगिक पत्र द्वारा स्थापित वर्तमान व्यवस्था को लागू किया गया है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से ये जो पत्रांक है दिनांक छः दस दो हज़ार सत्रह के आलोक में पोषाहार का दर एवं मानक निम्नवत हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं साप्ताहिक पोषाहार सूची वर्तमान में बिहार राज्य के सभी जिलों में पोषाहार संचालन हेतु गर्म पका भोजन के लिए संलग्न एक, दो और तीन के अनुसार साप्ताहिक पोषाहार संशोधित कर सूची का निर्धारण किया गया है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यह आदेश दिनांक पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के प्रभाव से लागू माना जाएगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं उस लिस्ट की ओर।
देखिए, अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो गर्म पका भोजन हेतु साप्ताहिक मेनू है, उसमें प्रति बच्चे के हिसाब से कितना जो मात्रा है और उसका जो राशि है वो किस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है, इसको आप लोग ध्यान से समझिएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, अनुलग्न वन में दिया गया है, ये जो हिडन कॉस्ट है यानी अन्य सामग्री की मात्रा एवं दर, ये आपको टोटल आठ सौ साठ रुपये प्रति महीने के हिसाब से दिए जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, फोर्टिफाइड साल्ट दिया गया है बीस रुपया पर पैक के हिसाब से, एक पैकेट का जो रेट है वहाँ पे बीस रुपये दिया गया है। मसाला है दस रुपया पर डे के हिसाब से नौ दिन खर्च होंगे, यानी नब्बे रुपये इसका दिया गया है। और जो ईंधन है यहाँ पे पच्चीस रुपया पर डे के हिसाब से टोटल पच्चीस डे ऑफ मंथ का जो यहाँ पे दिया गया है छः सौ पच्चीस रुपये लगने वाला है। तो इस हिसाब से जो परिवहन है एक सौ पच्चीस रुपया पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे एक सौ पच्चीस रुपया दिया गया है, यानी टोटल मिला के जो आठ सौ साठ रुपये है ये अन्य सामग्री की मात्रा एवं दर है। तो इस प्रकार से आपको अपना भंडार पंजी का जो डिटेल्स है उसको मेंटेन करना है। आइए आपको नीचे दिखाते हैं कि जो साप्ताहिक मेनू है उसमें आपको पर बच्चे के हिसाब से किस प्रकार से और कौन से दिन क्या-क्या दैनिक पोषाहार मेनू है उसमें बच्चों को खिलाना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, दिवस दिया गया है, मेनू दैनिक पोषाहार यानी किस दिन क्या खिलाना है बच्चों को, खाद्य पदार्थ, मात्रा, ऊर्जा कैलोरी प्रति किलो के दर से जो राशि है और जो प्रति बच्चे प्रतिदिन की जो राशि है उसको यहाँ पे दिया गया है। यानी सोमवार को जो बच्चों को गर्म पका भोजन देना है, जैसे कि चावल का पुलाव, तो उसके लिए देखिए चावल यहाँ पे साठ साठ ग्राम प्रति बच्चे के हिसाब से यहाँ पे राशि जो आएगी आपको वो एक रुपये छप्पन पैसे के हिसाब से आएगी, यानी छब्बीस रुपये किलो के हिसाब से आपको चावल दिए जाएंगे, जो कि प्रति बच्चे के हिसाब से पड़ेगा एक रुपये छप्पन पैसे। उसी प्रकार से चना है जो बीस ग्राम प्रति बच्चे देना है और इसकी जो किलोग्राम की जो दर है वो सत्तर रुपये के हिसाब से प्रति बच्चे के हिसाब से आएगा यहाँ पे एक रुपये चालीस पैसे। इसी प्रकार से जो मौसम के अनुसार हरी सब्जियां हैं, तेल हैं, देखिए तेल का रेट रेट जो दिया गया है यहाँ पे एक सौ दस रुपये प्रति किलो की दर से यहाँ पे दिया गया है और जो प्रति बच्चे हैं उनको जीरो पॉइंट पचपन पैसे के हिसाब से प्रतिदिन जो बच्चे का राशि है उसमें ये देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे कुल जो आ, मात्रा है वो एक सौ दस ग्राम जो बच्चे हैं उनको देना है और जो इसकी राशि आएगी प्रतिदिन के हिसाब से वो चार रुपये जीरो एक पैसे आएंगे। जो बच्चों का नाश्ते का खर्च है अंकुरित चना गुड़, वो यहाँ पे देख सकते हैं। अंकुरित चना के लिए यहाँ पे पैंतीस ग्राम पर पर बच्चे के हिसाब से देना है और यहाँ पे सत्तर रुपये चना का जो रेट है प्रति किलोग्राम वो देख सकते हैं यहाँ पे प्रति बच्चे दो रुपये पैंतालीस पैसे के हिसाब से पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और उसके बाद गुड़ जो 20 ग्राम है वो पैंतालीस रुपये पर केजी के हिसाब से आएगा। और यहाँ पे जीरो पॉइंट नब्बे पैसा यानी टोटल जो नाश्ते का जो रेट है वो प्रति बच्चे तीन रुपये पैंतीस पैसे के हिसाब से आपको जो स्टॉक मेनू है उसको मेंटेन करना है। इसी प्रकार से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे प्रतिदिन की जो डिटेल्स है यहाँ पे दे दी गई है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, इसका पीडीएफ आप लोग वहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं कि किस प्रकार से आपको जो भंडार पंजी है उसका विवरण भरना है। मंगलवार चना गुड़ पौष्टिक लड्डू, फिर बुधवार चना गुड़ नाश्ते में देना है, सत्तू लड्डू देना है जो गर्म पका भोजन है उसके साथ। उसके बाद यहाँ पे आ, सूजी का हलवा है, उबला हुआ अंडा है। इस प्रकार से जो रेट दिए गए हैं यहाँ पे आप लोग अपना देख सकते हैं। और यहाँ पे अनुलग्न थ्री में देख सकते हैं कि ये जो दिवस है यानी पर डे जो बच्चों को नाश्ता और जो गर्म पका भोजन है वो वो यहाँ से देख सकते हैं कि टोटल 25 दिनों का ये जो साप्ताहिक मेनू है उसका डिटेल्स दिया गया है। यानी कि जो पूरे सप्ताह जो बच्चों को गर्म पका भोजन दिया जाएगा उसका लिस्ट यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि कैसे हमको अपना पोषाहार मेंटेन करना है। और ये जो लिस्ट है वो फाइनल लिस्ट है। तो अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नई टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।